सुनसान रेगिस्तान का हैरान कर देने वाला वीडियो सामने आया है। ये बाबा पिछले 50 सालों से गौ माता की सेवा कर रहे हैं। इनका नाम तन सिंह जी है और एक कुआं जो है इनके दादाजी का है। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि जानवरों के लिए ये बाबा जो है अपने घर परिवार से दूर जो है सुनसान में अकेले रह रहे हैं। ये वीडियो मैं जैसलमेर के बॉर्डर एरिया का दिखा रहा हूँ। आप देख रहे हो कि बाबा पिछले 50 सालों से इसी तरह से ऊँटों पर पानी निकाल कर जानवरों की सेवा कर रहे हैं। आज इस तकनीकी दुनिया में आपको यहाँ पर नज़दीक में कहीं पर भी लाइट का खंबा तक देखने को नहीं मिलेगा। ये वो रेगिस्तान का सुनसान एरिया है जहाँ पर जानवरों को छोड़ो, इंसानों के लिए पानी की बूंद तक देखने को नहीं मिलेगी। अगर ये बाबा चाहते तो अपने घर परिवार के साथ अकेले रह सकते थे, लेकिन इनके दिल में जानवरों के लिए प्यार और दया अभी भी जो है जिंदा है। ये अकेले कच्ची झोपड़ी के अंदर रहते हैं, अकेले खाना बनाते हैं और खाते हैं। लेकिन हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि यहाँ से 10 किलोमीटर की दूरी पर एक राशन की दुकान है। यहाँ से ये बाबा पैदल जाकर जो है ज़रूरत वाला सामान लेकर आते हैं। हम इन रेतीले धोरों के अंदर चल नहीं पाते हैं, लेकिन ये बाबा कई किलो वजन जो है अपने सिर के ऊपर लेकर इस धोरों के अंदर चलते हैं। इनका जीवन ऊँट और बकरी के पालन से चलता है, जो आज की इतनी महंगाई में अपना पूरा परिवार जो है इसी पालन से चला रहा है। इस रेगिस्तान में पानी की वजह से लोग खेती नहीं कर पाते हैं। इनके संघर्ष को हम नज़दीक से अगर देखें तो हमारा जीवन जो है कुछ भी नहीं है। इनके पास सुख सुविधा के नाम पर कुछ भी नहीं है, लेकिन तब भी ये गायों की सेवा कर रहे हैं, प्यासे जानवरों को पानी पिला रहे हैं, अपने जीवन में हमेशा हंसते रहते हैं। ये कुआं लगभग 200 साल से भी ज़्यादा पुराना है। आज भी इस कुएं में उतना ही पानी है। दूर दूर से भेड़ बकरियां इस कुएं पर पानी पीने के लिए आते हैं। जिस एरिया से ये आप वीडियो देख रहे होगे, शायद वहाँ पर ठंडा मौसम आपके वहाँ पर होगा, लेकिन रेगिस्तान एरिया हमेशा गर्म ही रहता है। इससे इंसानों और जानवरों को ज़्यादा प्यास लगती है, लेकिन पीने के लिए पानी नहीं होता है। आज अगर ये बाबा प्यासे जानवरों को पानी नहीं पिलाते तो सोचो क्या होता। तन सिंह जी बाबा को लंबी उम्र दे, इनका परिवार हमेशा खुश रहे। आज इनकी वजह से कई किलोमीटर रेगिस्तान में प्यासे जानवरों की प्यास बुझ रही है। इससे बड़ी कोई सेवा नहीं हो सकती। खुद दुख देखकर जानवरों की सेवा करना इससे बड़ा कोई जो है बलिदान नहीं है। इनके जीवन को सलाम है। आज इस सुनसान एरिया में पिछले पचास सालों से अपना जीवन यापन कर रहे हैं, जहाँ पर दूर दूर तक किसी इंसान की आवाज़ तक नहीं आती। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो के कमेंट में जय गौ माता लिख कर दबा के जो है इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे पेज MJ Indersingh को आप फॉलो ज़रूर करें। जय राजस्थान।